Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव में ये कह रहे हैं तुम्हारे पास एक सीरीज़ गिवन है, ठीक है, जिसमें पहला टर्म है सेवन, थर्टीन, नाइनटीन और टू ज़ीरो फाइव। तुमको बताना है कि इस सीरीज़ में कितने नंबर हैं। तो देखो बच्चों, हमारे पास एक फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one D. तो मैं क्या करूँगी, इस फॉर्मूले का यूज़ करूँगी, ठीक है। यहाँ से मैं लास्ट वाला नंबर रख दूँगी टर्म, यहाँ से मुझे एन पता चल जाएगा तो मुझे पता चल जाएगा भाई इस सीरीज़ में कितने नंबर हैं, ठीक है, टर्म्स हैं। तो देखो यहाँ पर ए एन हम ले लेंगे लास्ट वाला टू ज़ीरो फाइव, ठीक। ए ले लो तुम अपना first term that is seven, ठीक। एन तुमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। और डी ले लेते हैं हम, डी क्या होगा बच्चों, A two minus A one, difference ही तो होता है, किसी भी दो का डिफरेंस ले लो, A three minus A two ले लो, A four minus A three ले लो। तो मैंने A two minus A one ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिफरेंस है वो कितना आ जाएगा तुम्हारे पास, छः आ जाएगा, सिक्स, ठीक। चलो फॉर्मूले में रखते हैं। Formula is A N is equal to A, A क्या है seven plus N minus one into D is six, ठीक है। क्या करूँगी, ये सात को इधर लाओ, टू ज़ीरो फाइव माइनस सेवन, ठीक है, this is equal to six into N minus one, N minus one into six कर लो या आगे पीछे कर लो, एक ही बात है, ठीक है। Two zero five minus seven is one ninety eight, ठीक है। N minus one into six, ये वाला सिक्स मैं नीचे उठा के ले आती हूँ इधर, तो ये डिवीजन में आ जाएगा, ठीक है, सही है। तो ये कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा six three ज़ार एटीन, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, ठीक है। Thirty three is equal to N minus one, ठीक। ये माइनस वन इधर लाओ तो प्लस वन हो जाएगा, तो thirty three plus one is equal to N. तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, थर्टी फोर, ठीक है। तो देखो बच्चों, यहाँ पर इस सीरीज़ में कितने टर्म्स है, थर्टी फोर टर्म्स है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि in this series we have thirty four, we have thirty four terms, ठीक है। N is equal to thirty four भी इनफ था, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ इसके सेकंड पार्ट पे। अब देखो बच्चों, सेकंड पार्ट में फिर एक सीरीज गिवन है, तो मैं नंबर ऑफ टर्म्स निकालने हैं, ठीक है। मैं इसी फॉर्मूले का यूज़ करूँगी, A N is equal to A plus N minus one D, ठीक है। लेकिन मुझे फिर ए सब कुछ चाहिए, तो चलो देखते हैं। यहाँ पर ए क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा फर्स्ट टर्म, ठीक है। एन तुमको फाइंड आउट करना है कितने टर्म्स हैं, ठीक है। ए एन लास्ट टर्म क्या लोगे, माइनस फोर्टी सेवन, ठीक है। और डी क्या लोगे बच्चों, डी हो जाएगा A two minus A one, ये हो जाएगा fifteen one by two minus अट्ठारह, ठीक है। ये हो जाएगा, इसे करो two fifteen into two thirty plus one is thirty one minus eighteen, ठीक है। तो ये हो जाएगा thirty one minus L C M ले लो पूरा, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा माइनस फाइव बाय टू, ठीक है। तो डी आ गया माइनस फाइव बाय टू।
चलो अब यहाँ पे फॉर्मूले में पुट करते हैं, A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक। चलो यहाँ पर लास्ट टर्म क्या है, माइनस फोर्टी सेवन, ठीक है। ए क्या है, एटीन, एन तुमको निकालना है, यहाँ पे कितने टर्म्स हैं, डी क्या है तुम्हारा, माइनस फाइव बाय टू, ठीक है। अब ये माइनस, ये प्लस का एटीन इधर आके माइनस का हो जाएगा, minus forty seven minus eighteen, this is equal to N minus one into minus five by two, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो जाएगा, this will be sixty five, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी फाइव, ठीक। अब देखो ये यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में है, माइनस फाइव ऊपर है, टू नीचे, तो मैं इधर लाऊंगी तो ये टू ऊपर माइनस फाइव नीचे है ना, तो ये एन माइनस वन इधर ही रह जाएगा, ठीक। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, ठीक है। Thirteen into two is twenty six is equal to N minus one, तो यहाँ से एन की वैल्यू कितना आ जाएगी, twenty six plus one, this is equal to twenty seven, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बच्चों एन की वैल्यू आ गई ट्वेंटी सेवन, मतलब इस सीरीज़ में तुम्हारे पास ट्वेंटी सेवन टर्म्स है, ठीक है, क्लियर है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।